सुप्रीम कोट ने मोधी सरकार को बड़ा जटका देते हुए चुनावी बॉंड योजना की बैदता को रद कर दिया है इतना ही नहीं सुप्रीम कोट ने इसे असम्विधाने करार देते हुए बैंक्स को इसकी बिक्री रोकने का निर्देश दिया है CGI चंदरचूड ने तो इसे मौलिक अधिकारों का उलंगन भी बताया है और साथी ये भी कहा है कि ये ब्लैक मनी रोकने का एक मात्र तरीका नहीं है आपको दादे की सुप्रीम कोट का ये फैसला मोधी सरकार के लिए बड़े जटके की तरह है सरकार ने इसे राजनेतिक चंदे में पारदर्शिता लाने की पहल की तरह पीश किया था लेकिन अब सुप्रीम कोट ने अपने फैसले में ये माना है कि चनावी बॉंड की गोपनिय था अनुछेद 1911 के तहट सूचना के अधिकार का उलंगन है इसके साथ ही भारती स्टेट बैंक को निर्देश दिया कि योजना के तहट किस पार्टी को कितने चनावी बॉंड जारी किये गा है इसकी जानकारी महिया कराए रिपोर्ट्स के नुसार SBI को चनावी बॉंड के माध्यन से राजनेतिक दलो को मिले चंदे का विवरण तीन सप्ता के अंदर इरेक्शन कमिशन को दे रहा होगा कोट ने SBI को ये भी निर्देश दिया कि वो चनावी बॉंड से जोड़ी जानकारी अपनी वेबसाइट पर भी पब्लिश करे SBI को राजनेतिक दलो द्वारा इनकैश कराए गए चनावी बॉंड का विवरण भी देना होगा वही इनकैश नहीं कराए गए चनावी बॉंड की राश्री खरिदार के खाते में वापस करनी होगी बदादिंगी केंदर सरकार ने 2 जनवरी 2018 को चनावी बॉंड योजना की गोशना की थी किसी राजनेतिक दल को दान देने के लिए चनावी बॉंड किसी भी भारतिय नागरिक को SBI की अधिकरत शाखाउं से KYC कम्पलाइंट अकाउंट के माधिम से खरीदा जा सकता था राजनेतिक दलों को इने जारी होने से 15 दिन के भीतर इन कैश कराना होता था चनावी बॉंड के जरिये चन्दा देने वाले डोनर का नाम और अन्य जानकारी दर्ज नहीं की जाती थी और इस प्रकार दानकरता गोपनिय हो जाता था किसी व्यक्ती या कंपनी की तरफ से खरीदे जाने वाले चनावी बॉंड की संख्या पर कोई लिमिट तैय नहीं थी CGI की अधिक्षता वाली पांच ज़यों की समविधान पीठ ने बिछले साल 2 नवंबर को इस मामले में अपना पैसला सुरक्षत रख लिया था सुप्रीम कोड की समविधानिक पीठ में CGI डीवाई चंदर चूड के अलावा जुस्टिस संजीव खन्ना, जुस्टिस बी आर गवाई, जुस्टिस जेबी पार्दिवाला और जुस्टिस मनोज मिश्राश शामिल थे देख रहिए, जुस्टिस ट्वटीफोर